IPL 2021 का खिताब जीतने के बाद महेंद्र सिंह धोनी ने एक बार फिर बड़ा बयान दिया है। 40 साल के MS DHONI से जब सवाल हुआ कि क्या अगले साल भी हमें थाला का जादू देखने को मिलेगा, तब धोनी ने जवाब दिया कि अभी उन्होंने कुछ छोड़ा नहीं है। ऐसे में फैंस को अगले साल भी अपने फेवरेट कप्तान का जलवा देखने को मिल सकता है। दरअसल कमेंट्रेटर हर्षल भोगले ने IPL 2021 के फाइनल के बाद महेंद्र सिंह धोनी से सवाल किया कि क्या आप अगले साल भी क्रिकेट खेलते हुए दिखाई देंगे, तब MS DHONI ने कहा कि ये मेरे ऊपर नहीं बीसीसीआई पर निर्भर करता है, क्योंकि दो नई टीमें आ रही हैं, रिटेन करने के लिए नियम बनेंगे। ऐसे में चेन्नई सुपर किंग के लिए जो बेस्ट होगा वही करेंगे। दरअसल महेंद्र सिंह धोनी ने कहा कि सीएसके के लिए एक अच्छा ग्रुप तैयार करना ही हर किसी का लक्ष्य है। ऐसे में जब हर्षल भोगले ने कहा कि आप इस बात पर गर्व कर सकते हैं कि अपने पीछे इतनी बड़ी लेगेसी छोड़कर जा रहे हैं, इस बात पर धोनी ने पलटवार जवाब दिया कि मैंने अभी कुछ छोड़ा नहीं है। आपको बता दें कि महेंद्र सिंह धोनी की अगुवाई में चेन्नई सुपर किंग का ये चौथा आईपीएल खिताब है। धोनी ने अपनी कप्तानी में चेन्नई को 2010, 2011, 2018 और 2021 में आईपीएल की ट्रॉफी जितवाई है। मुंबई के कप्तान रोहित शर्मा के बाद अब महेंद्र सिंह धोनी के नाम ही सबसे ज्यादा आईपीएल खिताब जीतने का रिकॉर्ड भी है। वहीं IPL 2021 के फाइनल मैच में कोलकाता ने टॉस जीतकर पहले बॉलिंग चुनी। चेन्नई ने पहले बैटिंग करते हुए एक सौ बयानवे रनों का लक्ष्य खड़ा किया। कोलकाता को शानदार शुरुआत मिली, लेकिन बाद में चेन्नई की बेहतरीन बॉलिंग के आगे कोलकाता पूरी तरह फेल हो गई। खैर दोस्तों, महेंद्र सिंह धोनी को अगर आप भी अगले साल आईपीएल खेलता हुआ देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें।